नमस्कार महुं अनिल और आप देख रहें MMC NEWS भारत सरकार ने उडान नाम से एक योजना चलाई है जिसमें देश के छोटे-छोटे सहरों को भी एर कनेक्टविटी से जोडा जा सके गाजीपूर से दिल्ली हवाई सेवा सुरू करने में भी एक दो सेवा परदाताओं ने भी रूची दिखलाई है यह बात आज गाजीपूर के अंदव हवाई पटिप केंद्री उड्यन विभाग तथा संबनित अधकारियों से बैठक करने के बाद गाजीपूर के सांसर तथा केंद्री रेल वा संचार राजमंत्री मनोसिना ने कहिए उन्होंने बताया कि छोटे विवाण जो 70 सीटर होते हैं उसने गाजीपूर से दिल्ली वर लखनाव के लिए इसमें रूची दिखलाई है तथा प्रस्ताव दिया है मंत्री मनोसिना ने बताया कि उलान के लिए लगभग और 900 मीटर का रन्वे चाहिए जिसके लिए अधिकारियों चे कह दिया गया है जो शिगरी उसकी बेवस्ता कर लेंगे उटे सहरों को भी एर कनेक्टिविटी के माध्यम से जोड़ा जा रहा है जो सर्विस प्रोवाइडर से उसमें एक दो लोगों ने रूशी दिखाई है गाजीपूर दिल्ली हवाई सेवा सुनू करने के बंबार्डियर एरक्राफ्ट जो सतर सीटर होते हैं उन्हें प्रस्ताव दिया है गाजीपूर से दिल्ली चलाने का हो गाजीपूर से लखनों अभी जो एक इस्टिंग रनवे है इसकी लंबाई कम है ऊथ गाजीपूर को अंतराष्टी पहचान दिलाने के लिए गाजीपूर स हावाई उडान को लेक उड़न विभाक का अएक डल संबद अधिकारियों के साथ गाजीपूर अंधौ अवाए पट्टी पनि इछण के लिए जिला दिकारी के बाला जी तिदा जीले के प्रसासनी अधिकारियों के साथ पहुचा और भूमीगत निरिच्छड का सिग्रिश सेवा कर प्रति अपनी रूची दिखलाई वहीं अब इस तरह के सुपजा सुरू हो जाने पर जनपत के ब्यापारियों के साथ ही आम जन में भी खुसी की लहर है वाकई आज गाजीपूर का इत्यास एक दिन है और विकास पुरोस हमारे मनोसिना जी ने इस छेतर पे भी ध्यान दिया इसके लिए पूरा जनपत उनका अभारी है बलकि यूं कहें कि अगल वगल जो हमारे बिहार सटा हुआ है वो गाजीपूर पूरा पुरवांचल इसक जो आप जानते हैं कि फिल्म जगत से हमनों जुड़ेवे हैं और मुझे बड़ी खुशी है कि हमारी जो एनवाई की टीम है उनको आने में अपको यह असुदा नहीं होगी 20 संदे कि गाजीपूर का ये एरपोर्ट बनने के बाद यहां पर हमारे जो एनवाई के सुप्रीमो अजय दिवगन साहब हैं वो उनका पूरा परिवाब उनकी पूरी टीम समय समय पर गाजीपूर में आने में लग समय में